पड़ी कबर मुंबई से आ रही है जहां एक हाउसिंग सुसाइटी पर बकरे पर बवाली हो गया बीती रात मुंबई के मीरा रोड की एक सुसाइटी में दो बकरे लाने पर अंगामा मच गया धारमिक नारे बाजी शुरू हो गई कभी हनुमान चाली इसा का पाट किया गया तो कभी जैशे राम के नारे लगाये गए उसके बाद पुलिस मौके पर पहुँची और लोगों को समझा बुझा कर मामले को शांत कराया खबरो की माने तो मौसिन शेक नाम का शक्स ईद की कुर्बानी के लिए दो बकरे लेकर सोसाइटी में आया था जैसे ही सोसाइटी के लोगों को इस बारे में जानकारी हुई तो सोसाइटी के बाहर लोग जमाओ कर बकरे को बाहर ले जाने के लिए विरोध प्रदर्शन करने लगे सोसाइटी के लोगों का कहना है कि नियम के मुताब एक सोसाइटी में कुर्बानी नहीं दी जा सकती और ऐसा किया जा रहा था और इसलिए ये विरोध प्रदर्शन किया था अब बड़ी ख़बाद मुंबई से आप देख रहे हैं ये तस्वीर है विती रात एक सोसाइटी में यहंगामा होता है जहां एक शक्स इज की कुर्बानी के लिए बकरे ले खर आता है और वो कुर्बानी देली के कोशिश करता है इसी पर सोसाइटी के बाकी लोग नाराज होते हैं और कहते हैं कि सोसाइटी के अंदर ऐसा नहीं कियाडा सकता और वहाँ जेश्वे राम, जेब जरंग बली इस तरीके के नारिवाजी करने लगते हैं ये खबर आप मुंबाई के देख रहे हैं जो है बकरा ले आता है शक्स का नाम मौसिम शेख ये ईद की कुर्बानी के लिए बकरे लेकर आया और कुर्बानी देने ही जा रहा था कि तभी सोसाइटी के बाकी लोगों ने इसका विरोध करना शुरू कर दिया हम दो तस्मीरे आपको दिखा रहे हैं पहली तस्मीर आप जब सोसाइटी के कितने लोग ये सीसी टीवी पोटे सामने आया देखें ये लिफ्ट से बाहर निकालते हुए दो बकरे ये जो दमपती है ये अपने साथ दो बकरे लेकर आती है और इनकी कुर्बानी देने की बात होती है इद की कुर्बानी दी जाती है कुर्बानी देन है हम आपको CCTV फोटेट दिखा रहे हैं लिफ्ट के जरिये शेक नाम का इस शक्स और उसके साथ एक बाहिला ये दो बक्रे लेकर आती है और उसके बाद में कुर्बानी देने की कोशिच होती है क्योंकि एद की कुर्बानी देने की बात है ऐसे में जो बाकी सोसाइटी के स्धिक कप बात है और उसके नाम का इस श्थक्स और उसके बात है मामला सिंपल सा है हम एक ही चीज की बात कर रहे हैं सारे सोसाइटीज मिलके यह तैग कर चुकी है और पर्मिशन नहीं दिया है बकरा लाने का बिल्डिंग में फिर भी उसके बावजूत बीना सबके एगेंस जाकर बीना पुलीज के पर्मिशन के बीना बिल्डिंग के सोसाइटी के पर्मिशन के बाई लॉज को तोड कर बिल्डिंग के अंदर बगरा लेकर आया गया है श्रेया हमारे साथ हमारी सायोगी जुड़ गई है पूर लाइन के जरीए श्रेया सबसे बड़ा सवाल यह कि सोसाइटी के आके नॉम्स क्या है यह जो आड़लु है वो क्या कह रहा है कि ला सकते हैं नहीं ला सकते हैं उसके बाद यह बवाद लेकिंगे साथ वासर यह जो पूरा मामला है वो इसी बात पर शुरू हुआ क्योंकि सोसाइटी में बकरा लाने के अजाज़त तो है वो सुसाइटी मेंबर के नहीं दूटी उसके बावजूद उस परिवार में दो बख्रियों को जो है वो घर लाया इसके बाद पूरा बव अगर नॉम्स यह जाएट आप नहीं ला सकते तो फिर यह क्यों लेकर आए हैं कुछ कहा कोई स्टेट्मेंट उनकी और से अरव सственно left शेकिन इनकी तरफ साही नहीं ना जा जा है लेकिन साफ तोर पर बिल्डिंग में जब उन्होंने परमिशन की मांग ती तो बिल्डिंग वालों ने साफ तोर पर बकरी को घर लाने से ना लेकिन उसके बावजूद उस पूरे परिवार में दो पक्रों को जो है वो घर लाया जिसके बाद ये पूरा मामला जो हो वो बढ़ा और हंगामा जो हो वो बेड़िक में देखिए श्रेय आप हमारे साथ में बने रही है यह तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं यह विवाद प्रदर्शन शुरू कर देते हैं हंगामा करते हैं अनुवान 40 का पाट करने लगते हैं जैश्राम के नारे लगाते हैं यह नाराजगी जाहिर करते हुए कि जब नॉम्स हैं जब यह डिसाइड हो चुका है कि आप सोसाइटी के अंदर बकरा नहीं ला सकते तो आप आखिर बकरा कैसे लेकर आए हैं महौल इतना खराब हुआ कि पुलिस को बीच में आना पड़ा है महौल शांत कराना पड़ा है लेकिन सबसे बड़ा सवाल यही कि जब सोसाइटी के नियम तै हो चुके हैं तो बावजूद उसके क्यों लाया गया श्रेया का रुक कर लिते एक बा कि वो बकरा बीच में ला सकते हैं या नहीं ला सकते तो पोलिस तो है पूरे मामले की जाथ कर लियी तांज भास कर रही है को पूरा बाव्ब बिक्रांवशल वाण के बने की तो प्रम दृवाल है वन की चलता गया तो पुलिस सबदों भाड़ा शांटी fine किस वत की पूरी गटना है कि असपास लोग ते क्या उन्होंने देखा तब रोकने की कोशिश नहीं की गई क्योंकि हम तस्वीरों में लिफ तक आ चुका है तो सुसाइटी में गार्ड भी होगा वो भी रोकने की कोशिश करता लेकिन असा दिख नहीं रहा है तो बीडिंग में बकरे को लाया गया था तो वाच्में उसकी चूचना जो है वो बिल्डिंग में लेने वाले लोगों को दी जिसके बाद आप देख सके सुचीव सभी साफ तो और नग्जर आ रहा है कि लिफ से जो है वो बकरो को बाहर निकाला जा रहे है तो तैसे ही पायार की कोई भी सूचना जो है वो सामने नहीं आई है लेकिन लगतार इस पूरे मावले की जाज जो है वो पुलिस कर रही है और ये पता लगा रही है कि आखिपकार क्या गूदिंग में बकरालाने की परमिसिन दीगे थी या नहीं दूसरे एक बार फिर से हम आपका में लेकर आया पिर आपने प्लाट की तरफ बकरा ले जाता ही है तो क्या कुछ मेंबर्स के रहा है ससाइटी के एक बर फिर से आप सुनेगर फिर से आप इनल वां पिर नारे बाजी आप सुल रहे हैं जैशेराम के नारे लगाय गए हन्वान चालीसा का पाट किया जाता है दरसल यह मसला पूरा सोसाइटी के रूल्स और रेगलेशन से जुड़ा हुआ भी है क्योंकि जब भी कोई सोसाइटी तरीके से तैयार होती है तो सोसाइटी मेंबर इसको रूल्स रेगलेशन से तयार करते हैं चाहे वो किसी त्योहार को लेकर हो चाहे किसी और चीज को लेकर और सभी सोसाइटी के लोगों को उसको पॉलो करना होता है अब इसमें से एक रूल ये भी तैय किया गया जो हमारे सयोगी बिजानकारियम को दे रहा है कि कोई भ जबर पर हमारी नजर लगातार बनी हुए कोई अपडेट आता अब तक सब से पहले म्यूजट इन इंडिया पहचाएगा